नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आप सबकी दोस्त snigdha और फिर से स्वागत कर रही हूं आप सबको आप सबके अपने चैनल hindiclassessnigdha पर। दोस्तों, आज की हमारी जो विषय वस्तु है ये एक कहानी है bhishm sahani जी की और इसका नाम है amritsar aa gaya। और हाँ दोस्तों, ये हमारी नेट के syllabus में यानी कि हमारे जो नेट के पाठ्यक्रम है उसमें लगा हुआ एक कहानी है। तो ये जो कहानी है दोस्तों, ये एक जो उनके और एक जो उपन्यास है, एक फेमस उपन्यास जिन bhism sahani जी के, जिसका नाम है तमस, जिसमें उन्होंने देश के सांप्रदायिक भेदभाव के बारे में सूचना दिया था। उसी तरह से ये जो amritsar aa gaya, ये भी देश के विभाजन समय में जो सांप्रदायिक भेदभाव उत्पन्न हुई थी हमारे देश में, उसके ऊपर ही ये आधारित है, जो कि स्वयं लेखक की जो अनुभूति है उसको उन्होंने यहाँ पर कहानी का रूप दिया है, कहानी के रूप दिया हुआ है यहाँ पर। तो कुछ विशेष बातें हम इस उपन्यास के, सॉरी, इस कहानी के बारे में जानेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको याद रखनी है कि देश के विभाजन के सांप्रदायिक भेद विभेद पर आधारित ये कहानी है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों कि ये कहानी की जो थीम है यानी कि ये किसके ऊपर आधारित है, तो देश के विभाजन की सांप्रदायिक भेद विभेद, यानी कि देश के जब विभाजन हुई तब जो सांप्रदायिक भेद विभेद हुआ उसके ऊपर ये आधारित कहानी है। इस कहानी में पूरे एक दिन की एक, पूरी एक दिन की एक ट्रेन यात्रा का वर्णन हमें देखने को मिलेगा और उसी ट्रेन के अंदर ही सांप्रदायिक माहौल किस हिसाब से बदल जाती है वो इस कहानी में हमें देखने को मिलेगा। एक ट्रेन, ट्रेन यानी कि रेल यात्रा का यहाँ पर लेखक ने दिया है सूचना, जिसके अंदर ही अचानक से किस तरह से सब कुछ सही होता है और किस तरह से सांप्रदायिक भेद विभेद देखने को मिल जाता है, हिंदू मुसलमान किस तरह से भिड़ जाते हैं, यह हमें इसमें देखने को मिलेगा। तो अब हम बात कर लेते हैं पात्र के बारे में। तो इसमें प्रमुख रूप में पांच पात्र हमें देखने को मिलते हैं, पांच पात्र प्रमुख है। तो सबसे पहले स्वयं लेखक है, क्योंकि उन, वो एक यात्री है इस रेल यात्रा की। तीन पठान है, तीन पठान जो यात्री हैं, और एक बूढ़ी औरत हमें देखने को मिलती है इस रेल यात्रा में। एक दुबला बाबू जो कि हिंदू है और एक सरदार जी जो सिख है, और इनके अतिरिक्त एक विवाहित जोड़ा जो कि हिंदू बिरादरी से संबंध रखते हैं और एक जोड़ा जो कि मुसलमान बिरादरी से संबंध रखते हैं, वो भी इस कहानी के, इस कहानी की हिस्सा है।
दोस्तों, कोई भी कहानी हो, कोई भी उपन्यास हो या कोई भी नाटक हो, जब हम प्रिपेयर करते हैं कोई एग्ज़ाम के लिए, उसमें ज़रूरी है कि हम उसमें कुछ डायलॉग होते हैं, यानी कि कुछ संवाद होते हैं जिसे हम याद रखना, हमें याद रखने की ज़रूरत होती है। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, अगर आप नेट एग्ज़ाम दिए हैं तो आपको पता है कि डायलॉग पूछ लिया करता है, एग्ज़ाम में पूछ लिया जाता है डायलॉग और उसे पूछ लिया जाता है कि किसके डायलॉग थी ये, यानी कि किसके संवाद थी, तो आपको उसके डायलॉग्स याद रखनी ज़रूरी है। कुछ इम्पोर्टेंट डायलॉग यानी कि संवाद जो है, तो Amritsar aa gya में कुछ इम्पोर्टेंट संवाद है जिसको हम अभी देखेंगे। तो सबसे पहले वे जीण जोगियों, वे जीण जगियों आराम नाल बैठो, वे रब दिए बंदियों कुछ होश करो। ये जो डायलॉग है ये ट्रेन में एक बूढ़ी औरत बैठी है उनकी है। अ, जैसे कि हम पात्र में देखे थे कि एक पात्र है, बूढ़ी औरत है जो माला जपती रहती है ट्रेन में बैठकर, तो उनकी ये डायलॉग है। और दूसरी जो, दूसरा जो डायलॉग है वो है, तुमने उन्हें जाने क्यों दिया, तुम सब नामर्द हो। तुमने उन्हें जाने क्यों दिया, तुम सब नामर्द हो। ये पतले बाबू जो है, जो हिंदू है, एक पतले दुबले बाबू जो ट्रैवल कर रहे हैं उस, उस ट्रेन में, उनका ये डायलॉग है। जब तीन पठान ट्रेन से चले जाते हैं अपने दोस्त के साथ, तब ये गुस्से में ये बाहर गए होते हैं और ये जो रॉड लेके आते हैं और उन्हें नहीं मिलते हैं वो मुसलमान, तो वो पठान उन्हें नहीं मिलते हैं, तो ये गुस्से में कहते हैं, लेखक को कहते हैं कि तुमने उन्हें जाने क्यों दिया, तुम सब नामर्द हो। ये एक इम्पोर्टेंट डायलॉग है, इसे याद रखिए। फिर जो सरदार जी, जो सिख सरदार जी होते हैं, उनका एक डायलॉग है, बहुत अच्छा डायलॉग है और इम्पोर्टेंट भी है, उसे आपको याद रखनी चाहिए। बड़े जीवट वाले हो बाबू, ये कहते हैं किसे, पतले बाबू को कहते हैं। बड़े जीवट वाले हो बाबू, दुबले पतले हो पर बड़े गुर्दे वाले हो, बड़ी हिम्मत दिखाई है, तुमसे डरकर ही वे पठान डिब्बे से निकल गए। ये बात कहते हैं, हंसकर कहते हैं कौन, सरदार जी। दोस्तों उम्मीद है आज की वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। अगर आपको कोई भी सवाल मुझसे पूछनी हो तो आप मुझे ईमेल कर सकते हैं, मैं वादा करती हूँ आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगी। और आप मुझे facebook और instagram से भी फॉलो कर सकते हैं। तो आप सबके साथ बहुत जल्द मुलाकात होगी दूसरी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्ते।